दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Amazon fire tv stick को टीवी में इंस्टॉल कैसे करें, इसीलिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक पूरा देखें। और दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करो, कोई पैसा थोड़ी ना लगता है इसमें। चलो अब हम fire tv stick की ऊपरी पॉलीथिन को निकाल लेते हैं। चलो पहले हम कुछ इस fire tv stick के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले इसके ऊपर एक अमेज़न प्राइम का लोगो देखने को मिल जाता है और साइड में एक यू एस बी केबल को कनेक्ट करने के लिए पोर्ट मिल जाता है, जहां से चार्जर के थ्रू इसमें पावर सप्लाई जाती है। और दोस्तों जो इसके आगे का हिस्सा है वो आपको टीवी के H D M I port में कनेक्ट कर देना है, जैसा कि मैं आपको कनेक्ट कर कर दिखा रहा हूँ। कुछ इस तरीके से आपको fire tv stick को टीवी में कनेक्ट कर देना है। दोस्तों fire tv stick लंबाई में थोड़ी बड़ी होती है, इसलिए अगर आपकी एल ई डी स्टैंड पर है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपकी एल ई डी दीवार पर टंगी हुई है तब ये पीछे की साइड दीवार से टकराएगी। इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए इसके साथ एक H D M I connector दिया गया है। सिंपली पहले आपको fire tv stick को इस कनेक्टर में कनेक्ट कर लेना है, कुछ इस तरीके से जैसे कि मैं आपको कनेक्ट कर कर दिखा रहा हूँ। दोस्तों बीच बीच में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाना। हमने fire tv stick को कनेक्टर में कनेक्ट कर लिया है। अब आपको इस कनेक्टर को टीवी में कनेक्ट कर देना है, कुछ इस तरीके से जैसे कि मैं अपनी एल ई डी में आपको कनेक्ट कर कर दिखा रहा हूँ। दोस्तों ये कनेक्टर लचीला होता है, जिससे कि हमारी fire tv stick दीवार और एल ई डी के बीच आसानी से ऊपर या नीचे एडजस्ट हो जाती है और टकराती भी नहीं है। दोस्तों fire tv stick के पिछले अनबॉक्सिंग वीडियो में हम आपको तीन चीज़ बताना भूल गए थे। सबसे पहला, इसके साथ जो रिमोट मिलता है वो ब्लूटूथ रिमोट होता है दोस्तों, जो कि fire tv stick और आपकी टीवी दोनों पर काम करता है। और दूसरा, हमें इस fire tv stick की एक साल की वारंटी मिलती है। और तीसरी ये कि हमने एक साल पहले fire tv stick ली थी और वो अभी ख़राब हो गई थी, फिर हमने अमेज़ोन वालों को इसकी कंप्लेंट की। इसके बाद उन्होंने ये मुझे दूसरी fire tv stick भेज दी और पुराने वाली fire tv stick courier से वापस मंगा ली अपने पास। दोस्तों चार्जिंग केबल के एक सिरे को हमने fire tv stick में लगा दिया है और दूसरे सिरे को हम चार्जर में कनेक्ट करेंगे कुछ इस तरह से। इसके बाद हम एल ई डी का प्लग और इस चार्जर को पावर बोर्ड में लगा देंगे। एल ई डी पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, जहां पर ये अलग अलग देश की भाषाओं में इंस्ट्रक्शन को बता रहा है।
आपको इंग्लिश या हिंदी भाषा को आने तक का इंतज़ार कर लेना है। दोस्तों अगर आपकी fire tv stick एक साल से पहले ही ख़राब हो गई है तो मैं इसके लिए एक वीडियो बनाने वाला हूं, जिसमें मैं पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि आपको अपनी पुरानी fire tv stick को कैसे चेंज करना है और अमेज़न से कैसे दूसरी new fire tv stick मंगवानी है। क्योंकि दोस्तों मैंने भी अपनी fire tv stick एक साल पहले ली थी और वो अभी ख़राब हो गई। फिर मैंने अमेज़न कस्टमर केयर पर कंप्लेंट की और फिर उन्होंने दूसरी न्यू फायर स्टिक मुझे भेज दी और पुरानी वाली वापस मंगवा ली। दोस्तों अब आपको अपने रिमोट में बैटरी डाल लेनी है और फिर रिमोट को fire tv stick के पास रखकर दस सेकंड के लिए होम बटन दबा देना है, जैसा कि मैंने दबा दिया है। और फिर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। ये आपसे बोल रहा है कि press play button to start. ये आपसे हिंदी में भी पूछेगा कि शुरू करने के लिए प्ले बटन को दबाएं, तो आपको प्ले बटन को प्रेस कर देना है। फिर ये आपसे आपकी लैंग्वेज को पूछेगा, तो आप अपने हिसाब से इंग्लिश या हिंदी को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने इंग्लिश भाषा को चूज़ कर लिया है। फिर आपके ये इंटरनेट नेटवर्क को सर्च करेगा। अगर आप इस डिवाइस को अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट से कनेक्ट करना चाहते हैं तो अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट को ऑन कर लेना है और फिर रीस्कैन फॉर वाईफाई नेटवर्क पर आपको क्लिक कर देना है, मतलब रिमोट का बीच वाला बटन ओके वाला दबा देना है। इसके बाद ये आपके हॉटस्पॉट के नेटवर्क को सर्च करेगा, जैसे कि इसने मेरे मोबाइल के हॉटस्पॉट का नेटवर्क सर्च कर लिया है। अब दोस्तों Redmi Note nine Pro Max जो कि हमारे मोबाइल का नाम है, हम इस पर क्लिक करेंगे। फिर अगर आपने अगर हॉटस्पॉट में पासवर्ड डाल रखा है तो आपसे ये पासवर्ड पूछेगा। फिर आपको यहाँ पर पासवर्ड को एंटर कर देना है। फिर नीचे कनेक्ट पर क्लिक कर देना है। फिर ये डिवाइस इंटरनेट से कनेक्ट हो जाएगी और कनेक्शन सक्सेसफुल लिखकर आ जाएगा। फिर चेकिंग फॉर अपडेट्स होगा और फिर इसमें ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर डाउनलोड होने लगेंगे। इसी बीच आप चेक करते रहें कि आपका इंटरनेट कनेक्शन ना टूटे और ना ही fire tv stick की पावर सप्लाई को आपको बीच में बंद करना है। दोस्तों सॉफ्टवेयर डाउनलोड होने में पाँच मिनट से लेकर आधा घंटा तक लग सकता है, ये डिपेंड करता है आपके इंटरनेट कनेक्शन पर। दोस्तों सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो चुके हैं। अब fire T V stick will be restart in a few second का मैसेज आ रहा है, मतलब कुछ ही सेकंड में आपकी fire tv stick restart होगी। इसी बीच आपको छेड़छाड़ नहीं करनी है दोस्तों। अब इसमें अपडेटिंग की प्रोसेस चलेगी, जिसमें फिर से पाँच से तीस मिनट तक लग सकते हैं, डिपेंड करता है आपके इंटरनेट कनेक्शन पर। अपडेटिंग की प्रोसेस पूरी हो चुकी है। अब कुछ इस तरह से fire tv stick start होगी और उसका लोगो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा और फिर कुछ सेकंड या मिनट के लिए ये लोडिंग लेगी। इसके बाद फिर से ये आपके मोबाइल के हॉटस्पॉट के नेटवर्क को सर्च करेगी और फिर ऑटोमेटिक हॉटस्पॉट से कनेक्ट हो जाएगी और इंटरनेट इसमें कनेक्ट हो जाएगा। और फिर कुछ सेकंड के लिए चेकिंग फॉर अपडेट्स की प्रोसेस चलेगी और फिर कुछ सेकंड के लिए डाउनलोडिंग the latest software का प्रोसेस चलेगा। फिर फिनिशिंग अपडेट्स का मैसेज हमें देखने को मिलेगा। इसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आपके पास अमेज़न का अकाउंट है। अगर आपके पास पहले से अकाउंट है अमेज़न का तो आपको साइन इन कर लेना है और अगर आपके पास अमेज़ॉन का अकाउंट नहीं है तो आपको अमेज़ॉन का अकाउंट को क्रिएट कर लेना है। दोस्तों मेरे पास पहले से ही अमेज़ॉन का अकाउंट है, इसलिए मैं अमेज़ॉन के अकाउंट को साइन इन कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र पर चले जाना है और गूगल पर सर्च करना है Amazon dot com slash code. फिर आपको वहाँ पर एक कोड डालना है जो कि आपको सामने नज़र आ रहा होगा, सामने लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। ये कोड डालते ही आपके अमेज़ॉन का अकाउंट आपकी fire tv stick पर लॉगिन हो जाएगा। इसके बाद welcome और आगे आपका नाम आएगा और फिर नीचे लिखकर आएगा this Amazon Fire T V stick will be registered to your account, मतलब आपकी fire tv stick आपके अमेज़ॉन अकाउंट पर रजिस्टर्ड हो चुकी है। इसके बाद ये आपसे आपके वाईफाई का पासवर्ड सेव करने के लिए बोलेगा, आप सेव करना चाहो तो आप सेव कर सकते हो। इसके बाद चेकिंग फॉर बैकअप होगा और अगर आप पहले से ही fire tv stick का यूज़ कर रहे थे, जैसे कि मैं पहले से ही fire tv stick को यूज़ कर रहा था, तो मैं अपनी पुरानी ही fire tv stick की सेटिंग को रिस्टोर कर लूँगा। और अगर आप fire tv stick का पहली बार यूज़ कर रहे हैं तो आपको स्किप पर क्लिक कर देना है। चलो मैं रीस्टोर पर क्लिक कर देता हूँ। फिर मैं डिवाइस को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों जो हमारी पहले वाली fire tv stick में जो ऐप थी और जो सेटिंग थी वो पूरी की पूरी सेटिंग और ऐप हमारी पूरी रिस्टोर कर देगा और फिर ये रिमोट के सेटअप को प्रिपेयर करेगा। अब ये आपसे बोल रहा है कि आपको आगे जाकर एक म्यूजिक सुनाई देगा जो कि फुल वॉल्यूम पर होगा। अब नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब कुछ सेकंड प्रोसेस चलेगी। इसके बाद ये आपसे बोलेगा कि आपका जो fire tv stick का रिमोट है उसमें आपको वॉल्यूम बटन को दबाना है, यानी कि अप करना है और डाउन करना है, और फिर स्टॉप वाले बटन को प्रेस कर देना है। और अगर आपके fire tv stick की रिमोट से वॉल्यूम अप और डाउन हो रहा है तो आपको यस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको टीवी और fire tv stick के लिए अलग अलग रिमोट की आवश्यकता नहीं है। आपके fire tv stick का रिमोट ही आपकी टीवी और फायर स्टिक दोनों पर काम करेगा। दोस्तों अब आपको यस पर क्लिक कर देना है और अब आपके fire tv stick का रिमोट सक्सेसफुली सेटअप हो चुका है। अब आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ये आपको कुछ ऐप्स रिकमेंड कर रहा है। अभी मैं नो thanks पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद ये डेटा मॉनिटरिंग सेटिंग की बोल रहा है, इसको भी मैं बाद में करूंगा, इसलिए मैं सेटअप लेटर पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद आप यहाँ से पेरेंटल लॉक डाल सकते हैं। मुझे लॉक नहीं डालना है इसलिए मैं नो पेरेंटल कंट्रोल पर क्लिक कर दूंगा। अब एक नया इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा जिस पर लिखा होगा welcome to fire TV. आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको आपका अकाउंट दिखेगा, आपको अपने अकाउंट पर क्लिक कर देना है और अब आपकी फुल सेटिंग हो चुकी है दोस्तों। और fire tv stick का होम पेज कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। अब आप जो चाहो बस एक क्लिक पर देख सकते हो, चाहे वो प्राइम वीडियो हो, नेटफ्लिक्स हो, जी फाइव हो या यूट्यूब हो।
और आपको दोस्तों क्लिक भी नहीं करना है, बस एलेक्सा का बटन दबाइए और जो आपको देखना हो वो बोलिए उस पर, और एलेक्सा अपने आप जो चीज़ आप देखना चाहते हो आपके सामने हाजिर कर देगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.